गुलाब के पौधे पे दो रंग के फ्लावर चाहिए और ढेरों कलियां चाहिए, तो आपको सिर्फ इसमें दो चीज़ें डालनी है जो बिल्कुल ही फ्री की हैं और इसको बनाना बिल्कुल ही आसान है। किन चीज़ों से ये बनाया जाता है और कैसे इनको अपने पौधे में डालना होता है, इस वीडियो में देखना। नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। ये मेरा रोज़ का प्लांट आप देख सकते हो, कितने सारे फ्लावर हैं, कलियाँ भी बनी हुई है और इसमें मैं क्या डालती हूँ वो बताती हूँ। और ये जो प्लांट है इसके फूलों का रंग भी चेंज होएगा, वो भी बताऊँगी किस चीज़ से चेंज होता है। और दूसरी बात, ये जो मेरा पौधा है ये मैंने एक साल पहले ही लिया था और अच्छी सी ग्रोथ करता है। आपको रोज़ पे बहुत सारे ऐसे काम करने होते हैं, लेकिन आपको मैं ऐसी चीज़ दिखाऊंगी जो रोज़ में डालने के बाद जो फूलों का रंग भी बदलेगा, इसकी ग्रोथ भी होगी, ढेरों कलियाँ भी आएगी। अपडेट के साथ मैं दिखा रही हूँ। सबसे पहले आप अपने रोज़ पे ये काम ज़रूर करें, आप प्लांट्स की गुड़ाई करें। जब भी हमें कोई भी खाद फर्टिलाइज़र देना होता है तो गुड़ाई ज़रूरी होती है। गुड़ाई करने से इसमें हवा पानी आराम से पहुंच जाता है। कोई भी खाद देते हैं तो वो भी उसके भी पोषक तत्व इसके रूट्स तक पहुंच जाते हैं और जड़ों को भी मजबूती मिलती है जब इसमें पोषक तत्व पहुंचेंगे। तो सबसे पहले गुड़ाई करना है, एक्स्ट्रा खरपतवार होता है उसको हटा देना है। और ऐसे आप 4 इंच तक इसकी गुड़ाई करें, ज़्यादा गहराई तक गुड़ाई मत करें, क्योंकि कई बार क्या होता है रूट्स कट जाती हैं, रूट्स कट जाती हैं तो उससे भी हमारे पौधे में नुकसान हो जाता है। तो ऐसे मैंने गुड़ाई कर दी और आप देख सकते हो ये वाला जो एक्स्ट्रा ब्रांच है नीचे जड़ से ही, यानी बिल्कुल ही इसकी जो स्टीम है बिल्कुल ही नीचे से ये ग्रोथ होके काफ़ी बड़ी हो गई है। ये ऐसी कोई गुलाब में कोई ऐसी ग्रोथ हो जाए तो उसको आप टाइम टू टाइम कट करते रहे। अगर ऐसे ग्रोथ होएगी तो हमारे जो प्लांट्स पे ऊपर ना तो कलियां बनेंगी और ना ही फ्लावर खिलेंगे। ये वाला जो वीडियो मैं अपनी एक बेस्ट फ्रेंड की रिक्वेस्ट पे बना रही हूँ। उन्होंने पूछा था रोज़ प्लांट कब खरीदना चाहिए। रोज़ प्लांट आप अक्टूबर में ला सकते हैं और मानसून सीजन में कभी भी ला सकते हैं। वैसे तो पूरे ही साल खरीद सकते हैं, लेकिन रोज़ को ला के आपको लगाने का तरीका मैं फिर कभी बताऊँगी जब लाऊंगी। तो पहला काम गुड़ाई करना होता है, दूसरा काम खरपतवार को हटाना होता है, एक्स्ट्रा ब्रांचें उनको कट करना होता है, और तीसरा काम होता है अगर हमारे प्लांट्स पे सूखे हुई ऐसी पत्तियाँ हो गई हैं तो उसकी अच्छे से आप कटाई छटाई यानी पत्तियों को हटा दें। और देखो ये हटाने के बाद हमारा जो गुलाब है जहाँ से सूखी हुई पत्तियां हैं वहाँ से अच्छी ग्रोथ भी लेगा और प्लांट सूखा सूखा भी नहीं नज़र आएगा। और कई बार क्या होता है प्लांट्स में भी छोटे छोटे कीड़े पड़ जाते हैं, तो उसका भी मैं सॉल्यूशन भी बताऊंगी। पत्तियों पे छोटे छोटे कीड़े लग जाते हैं। तो देखिए गुड़ाई के बाद आपको क्या करना है, ये मेरे पास एक ऐसी चीज़ है जो हमारे प्लांट्स के लिए बहुत ही बेस्ट है। वो क्या चीज़ है वो दिखा रही हूँ फ्रेंड्स। अगर आपने अपने प्लांट्स में ये डाल दिया तो ये अच्छी ग्रोथ भी करेगा और इसमें जो पोषक तत्व होते हैं वो बताती हूँ।
देखिए ये है प्याज के छिलके। प्याज के छिलकों में बहुत सारा पोटाशियम होता है, नाइट्रोजन भी होता है। इसको एक दिन पहले छिलकों को भिगो दे और इसका जो फर्टिलाइजर बनेगा नहीं, लिक्विड बनेगा, उसको अपने पौधे में डाल दे। ये काम आप 15 दिन में करें तो आपके प्लांट्स की ग्रोथ भी बढ़ेगी और फ्लावरों की संख्या भी बढ़ेगी, कलियां भी आएंगी। दूसरा जो हमारा मेन चीज़ है वो है एग, यानी ये जो अंडों के छिलके होते हैं इसको आप कभी भी बाहर मत फेंकें। अगर आप अंडे वगैरह बनाते हैं घर पे तो उसका जो अंडे का जो पानी होता है, जब हम अंडे उबालते हैं तो पानी होता है, उसको भी आप पौधों में डाल सकते हैं। और जो अंडे के छिलके होते हैं उनको अच्छे से पानी में धो के और थोड़ा सा सुखा ले। सुखाने के बाद उसको आप मिक्सी में मिक्स भी कर सकते हैं, चूरा बना सकते हैं, या फिर डायरेक्ट ऐसे मसल के अपने पौधों की जड़ों में डाल सकते हैं। तो ये हमारा जो है कैल्शियम का बहुत अच्छा स्रोत है। इसमें पोटाशियम भी होता है, कैल्शियम भी होता है, फास्फोरस भी होता है, जिंक भी होता है। और दूसरा जो फर्टिलाइज़र मैं बता रही हूँ ये है अपना किचन से ही निकला हुआ बेस्ट फर्टिलाइज़र, जो किचन वेस्ट से मैंने बनाया था। आपको दिखाती हूँ। मैंने मेरे भी जितने भी किचन में जो भी कचरा निकलता है, जैसे अभी का जो टाइम है, गाजर है, मटर है, और ऐसे छिलकों को आप ऐसे इकट्ठा कर ले। और इसमें देखो सारे ही मौसमी के छिलके हैं, आप नींबू के छिलके ले सकते हैं, ये अपने मटर के छिलके ले सकते हैं। सारे ही जो सब्जियां होती हैं उनके छिलकों को आप ऐसे पोटली बना के और पानी में भिगो दे। भिगोने के बाद ये जो फर्टिलाइज़र बनेगा 2 दिन के बाद, ये हमारे रोज़ प्लांट के लिए बेस्ट है। इसमें सारे ही पोषक तत्व मौजूद होते हैं, यानी आपको अलग अलग कोई फर्टिलाइज़र डालने की आवश्यकता नहीं होगी, ना ही कोई खाद डालने की। अगर आपने किचन वेस्ट वाला फर्टिलाइज़र डाल दिया तो आपका रोज़ प्लांट अच्छे ग्रोथ करेगा, इसकी रूट्स को अच्छे से मतलब मजबूती मिलेगी और प्लांट्स भी ग्रोथ करेगा, कलियां भी आएंगी, फ्लावरों की संख्या भी बढ़ेगी।
वैसे तो फ्रेंड्स आप केले के छिलके को भी सुखा के भी इसमें डाल सकते हैं, उसका पाउडर बना के या फिर उसका फर्टिलाइज़र बना के, वो भी बेस्ट होता है। और अगर आपने ऐसे जो हमारे सूखे हुए पत्ते होते हैं, कोई अगर फ्लावर मुरझा जाता है खिल के, तो उसको भी आप टाइम टू टाइम कट करते रहे। अगर उसको कट नहीं करेंगे तो हमारा न्यू कलियां कैसे बनेंगी। और कट करने का यही तरीका होता है, जहाँ से 5 पत्ती होती हैं वहाँ से आपको फ्लावर को कट करना होता है, 3 पत्ती पे नहीं करना होता। 5 पत्ती पे कट करोगे तभी आपका न्यू यानी कलियाँ आएगी और न्यू न्यू ग्रोथ होएगी। तो देखिए कई बार क्या होता है, हमारे प्लांट्स में ऐसे कीड़े कीड़े लग जाते हैं, छोटे छोटे ब्लैक ब्लैक जो दिखाई भी नहीं देते, पत्तों के नीचे ऐसे चिपके रहते हैं। उसको सॉल्यूशन करने के लिए या तो आप मार्केट से नीम ऑयल ले आए, वो छिड़काव कर दे, या फिर आप किचन में ही इसके लिए बेस्ट फर्टिलाइज़र बना सकते हैं। आपके घर में ही जो लहसुन होता है, प्याज होता है और मिर्च, उनको तीनों को लेके आप अच्छे से उबाल ले और उबालने के बाद जो हमारा लिक्विड बनेगा उसको आप स्प्रे बोतल में डाल के अपने प्लांट्स पे ऐसे छिड़काव कर दें। या फिर आपके यहाँ अगर वुड ऐश मिल जाती है किसी के यहाँ, तो वुड ऐश का भी आप छिड़काव कर सकते हैं, वो भी अच्छा फंगिसाइड का काम कर सकता है या फिर घर पे बना सकते हैं। तो ऐसे पेस्टिसाइड बना के आप अपने पौधे के ऊपर छिड़काव करेंगे तो ना तो कीड़े मकोड़े लगेंगे और ना ही कोई कीड़ों का अटैक होगा, पत्ते खराब नहीं होंगे, ना ही सूखेंगे। और ये वाला जो फर्टिलाइज़र है ये भी देखो बेस्ट है, इसको भी आप बना सकते हैं घर पे ही। कोई भी आपके किचन में जो भी खाद मौजूद होती है, यानी जो भी ये जैसे हमारे ये मटर के छिलके होते हैं, इनको आप फेंकें ना। और एक बात और ध्यान रखनी है, अभी सर्दियों का मौसम है, सर्दियों में आपको अपने प्लांट्स को पूरे ही दिन की धूप में रखना होता है और पानी कम देना होता है। जब आपके प्लांट्स पे ऐसे कलियां बनी हो, फ्लावर बने हुए, तो उसको आप पानी कम दें, यानी आप मिट्टी चेक करें 3-4 इंच तक, जब तक आपका प्लांट अच्छे से सूख नहीं जाता तभी आपको पानी देना है, ज़्यादा पानी नहीं देना है। और ज़्यादा कोहरा पड़ेगा तो आपको क्या करना है, ये ऐसे मटर के छिलके इकट्ठे कर लेने हैं और उससे अपने प्लांट्स के, यानी जो गमला होता है, गमला के ऊपर मिट्टी के ऊपर ऐसे मल्चिंग कर देनी है। गर्मियों में भी मल्चिंग की ज़रूरत होती है और सर्दियों में भी, क्योंकि सर्दियों में कोहरा से बचाना होता है। और ये मेरा जो प्लांट है ये देसी रोज है, इसमें देखो ये फ्लावर खिल के मुरझा गया है और गिर भी गया है। अभी मैं क्या करूँगी, इसको कट कर दूँगी। और कट देखो मैं 5 पत्ती, जहाँ से 5 पत्ती निकली हुई है वहीं से मैं इसको कट कर रही हूँ। तो आपको कट करने का यही तरीका अपनाना है। देखो 3 पत्ती ऊपर है और मैं 5 पत्ती के यहाँ से इसको कट कर रही हूँ।
और फ्रेंड्स ऐसे ही अगर आपने कट किया है तो आपके प्लांट्स की ग्रोथ जल्दी होएगी और उसमें बर्ड्स भी जल्दी ही आएंगे। ये वाला जो रोज़ है ये मैंने 100 रुपये में दिवाली वाले दिन लिया था। ये वाइट रोज़ है, इस पर वाइट कलर के फ्लावर आएंगे। एक कलियाँ बनी हुई है, बाकी मैंने यहाँ से इसको प्रून कर दिया था, थोड़ा थोड़ा कट कर दिया था। जो मेरे मुरझाए हुए फ्लावर थे उनको कट कर दिया था। अभी इसमें न्यू कली आएंगी, फिर फ्लावर भी खिलेंगे। और यहाँ पे देखो फ्रेंड्स, एक फ्लावर ये है अभी जो मैंने दिखाया है, और 2 इसमें ये खिले हुए हैं और एक ये पिंक है। अभी मैं आपको बताती हूँ मेरा जो ये Rose Plants है इसमें 2 कलर के फ्लावर क्यों आते हैं। फ्रेंड्स ये जो न्यू कलियाँ बनी हुई है ये पिंक कलर के हैं, तो मेरे रोज़ में सबसे पहले पिंक कलर का फ्लावर आता है, डार्क पिंक। और ये जो मेरा रोज़ है ये देसी रोज़ मैं आपको दिखा रही हूँ, इसमें जो फ्लावर है वो पूरे साल खिलते रहते हैं। गर्मियों में इसमें ज़्यादा फ्लावर आते हैं देसी रोज़। और जो हमारा हाइब्रिड यानी ये जो इंग्लिश रोज़ होता है, अगर ये लेते हैं तो इसमें पूरे ही साल यानी सर्दियों में ज़्यादा होती है, पूरे साल नहीं होती, गर्मियों में इसमें कम होती है। तो ये देखिए लिक्विड फर्टिलाइज़र, ये मैंने किचन वेस्ट का ही ऐसे पोटली बना के रखा हुआ है, तो इन प्लांट्स में ये फर्टिलाइज़र डाल दूंगी और इसकी ग्रोथ भी होएगी। बस आपको यही काम करना होता है, आपका कोई पैसा खर्च नहीं होगा। किचन वेस्ट से जो भी कचरा निकलता है उसका फर्टिलाइज़र बना ले आप। वैसे तो इसमें अगर केमिकल वाली खाद डालेंगे तो ये फ्लावर देगा, बट एक बार ही देगा, फिर आपका प्लांट्स धीरे धीरे मर जाएगा। अभी देखो फ्रेंड्स, ये 7 दिन के बाद का अपडेट है। ये वाला फ्लावर पिंक है और ये थोड़ा लाइट पिंक है। इसकी वजह मैं बताती हूँ। वैसे तो मैंने फर्टिलाइज़र वगैरह आपको बता ही दिए, लेकिन जो मेरा ये रोज़ है देखो इस पर अलग अलग फ्लावर खिले हुए हैं। कारण यही है कि इसमें देखो एक ही ब्रांच है और आपको दिखाती हूँ, एक ब्रांच ये है और एक ये है, और इसके ऊपर 2 रंग के फ्लावर आए हुए हैं। देखिए फ्रेंड्स ऐसे।
और फ्रेंड्स, इसमें मैंने ना कोई एयर लेयरिंग की है। एयर लेयरिंग का मतलब होता है एक जो प्लांट्स की स्टीम होती है उसको कट करके थोड़ा सा और दूसरी स्टीम को उसमें लगा के अच्छे से और उसके ऊपर ऐसे आप कोई भी पॉलीथीन बांध दे तो 15-20 दिन के अंदर वहाँ से रूट्स निकल आती हैं और हमारा जो प्लांट है उस पर दो कलर के फ्लावर आ जाते हैं। तो ना तो मैंने वो चीज़ इसमें की हुई है, जैसा मेरा प्लांट नर्सरी से लेके आई थी वैसा ही है। इसमें 3 ब्रांचें हैं ऐसे और उन्हीं पे ही अलग अलग ये फ्लावर खिले हुए हैं। तो फ्लावर का कारण यही है कि जब हमारा फ्लावर खिलता है, कली बनती है, वो तो डार्क पिंक बनती है, फिर हमारा जो फ्लावर है पिंक बनता है, लेकिन जैसे ही टाइम निकलता है 7-8 दिन हो जाते हैं, ये लाइट पिंक हो जाता है। यही इसकी वजह है। फ्रेंड्स, अगर आप ये अंडे के छिलके डाल रहे हैं तो आप 1 महीने के अंदर ये डाल सकते हैं। और अगर आप फर्टिलाइज़र डाल रहे हैं कोई भी किचन वेस्ट का या केले के छिलके का या अंडे के उबले हुए पानी को दे रहे हैं तो उसको तो आप 15 दिन में दे सकते हैं। यही वजह है इन प्लांट्स में फ्लावर आने की। फ्रेंड्स, जो मैंने रोज़ के केयर टिप्स दिए हैं आपको अच्छे लगे हों तो आप वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.